मूर्ती कला से किसी भी संसकति कि कलाओं का जब हम अध्यन करते हैं तो न केवल कला के विकास का बलकि कला के सासत हमें उस संस्कृति के स्रजनात्मत्ता का उनके जन जीवन का उनके सोच का और उनकी बहती विकास का भी पता चलता है इसलिए जब कभी हम किसी कलाओं संस्कृति को समझने की कोशिश करते हैं तो उनकी कलाओं का विस्त्रत अध्यन अत्यनत आवशक होता है इसी सिलसले में हम इस महान विक्सित हरपा सब्वेता या जिसे हम सिंदुगाटी के सब्वेता भी कहते हैं उसके कला जिवन को देखेंगे जहां तक हरपा सब्वेता का सवाल है यहां की कला न केवल इनकी स्रजनात्मक्ता का क्रतीक है बल्कि इनके बहुत थिक विकास और साथ-साथ इनकी आर्थिक संपन्न टागों भी बताती है जिस बहु आयामी कलाओं का विकास इनकी बताती है कि यह संस्कति कितनी विक्षित थी और यहां के लोग कितने स्रजनात्मक्त थे सबसे पहले हम देखेंगे मूर्तिकला के बारे में हरपा सब्वेता के जिन सो इस्थानों पे खुदाई हुई है वहां मूर्तिकला के अनेक नमूने मिले हैं यह मूर्तियां है पत्थरों की बनी टेरा कोटा की बनी हुई जिन्हें पच्ची मिट्टी से बनाकर पकाया गया है और धातू की बनी हुई धातू को ढालकर मूर्तियां बनाई गई हैं यह मूर्तियां है मनुष्यों की पशु बक्षियों की है लेकिन मनुश्यों की भी कई सारी मूर्थियां मिली है इन में मात्र देवी की मूर्थि और फिर धातों की अन्य मूर्थियां में मिली है विशेशता एक मूर्थि बड़ी चर्चित है जो तांसे की बनी हुई है वो है एक नर्थकी की मूर्थि यह मूर्थि कि यूद नर्ट की की है वहलकि नत्य नहीं कर रही है लेकिन वह उसकी तर्थिक्षा खरीय- उसकी स्केपम है और उसकी भाव भंगीमा वह बड़ी भावतानत्मत है उसका जो एक्सक्षैशन है वह उनकी मूर्तिकला की घ्रजाता है उसके जो अभूशन है जिस प्रकार से उसने एक हाथ में अभूशन बने वो उसकी नत्य की तयारी को दर्शातार यहां की जो मूर्तियां मिली है उन में भावनात्मक को चीजों के ज्यादा जोड़ दिया गया है तो चाहे वो धातु को ढाल के बनाए गई हो या पत्थरों को काट के बनाए इनकी मूर्तियां इनकी कलात्मक निपोर्ता को स्रजनात्मक्ता को और इनके बहुतिक विकास को बताती है फास तो पर जैसे जो पशुपक्षियों की मूर्तियां मिली है उनमें नंदी हाती एक सिंग वाला घेंडा की जो मूर्तियां है वो उनके प्राकरतिक जो इंट्रेस्ट थे उनको शो करती है तो मुर्थिकला के बाद हम देखेंगे उनकी चित्रकला के अनेग नमूने हड़पा सब्वेता में मिले हैं यह चित्रकला उन्होंने ज्यादा तर उनके जो मिट्टी के बर्तन हैं उन पे की गई है और इन चित्रकलाओं में अनेग जामी इन मूर्थियों में भी चित्रकला नजर आती है कि उन मूर्थियों पर उन्होंने कोई कलर की है रंग किये हैं जो उनकी चित्रकला के निपुणता को बताते हैं फिर हम आते हैं कि मिट्टी के बर्तनों का निर्मार यह देखने में बड़ा अच्छा लगता है कि हड़पा वहां से लेकर इस तरीके से और अने को शेप में जो छोटे भी थे बड़े भी थे और अने को शेप में उन्होंने मिटी के बर्तन बनाए हैं और उन पे पॉलिश की गई है उन पे जामिती आगरती बनाई गई है तीक्षण द्वारा और उन्हें फिर पका लिया गया तो इनकी डिजाइन्स और इनका जो आकार पका है उनकी विवित्ता उनकी इस कला में निपुड़ता को बताता है और ये लगबख सारे अस्थानों जैजा कुदाई हुई कहीं जाला मात्रा में कहीं कम मात्रा में मिले हैं इससे यह लोग मिट्टी के बरतन बनाने की कलावें बड़े निपुण थे जो अनाज का भंडारन करने द्रबों के खट्टा करने से लेकर श्रंगार के सामगरिया जैसे उप्टन, पाउडर, उनको पहले ले अभूशण हरपा सब्यता में यहां देवने की बात है कि आप उर्द तरह के आभूशण मिलें जो उनकी श्रंग्रा प्रियता को बताते हैं जो सुने की संपनता को भी बताते हैं अभूशण यूँ तो हड्या अभूशण में यहां बात कर रहे हैं खास तरप सोने और चांदी के बना है उनकी अभूशण पर जो एक रदू भान मिला जिसमें अनेक तरह के गहने मिले हैं और वो गहने इतनी खुप्सर डिजाइन के हैं जो बताते हैं कि यह अभूशण बनाने की कला में कितने निपोड यह अभूशण में यह कान के बुंद्कियां जुमके आपके कंगन कड़े बाहों के जो कंगन पहने जाते हैं वह गले के हार करदनी पाएजिए पाउं के कड़े इस तरह के अने गहने यहां पाए गए और गहनों का प्रियोग भूश भी करते थे इस तरी भी करते एक करते थे इन्होंने प्रियोग किया है इनकी खूबसूर्थी को देखते हुए जान मार्चल ने तो यहां तक कहा है कि हड़पस सब्वेता के गहनों को जब हम देखते हैं तो ऐसा लगता है कि यह कहीं 4-5-6,000 साल पुरानी किसी सब्वेता के ताउशन होकर लंदन के किसी जोरी यहां से ताजे ताजे लाए गए यह अभी की डिजाइन के गहन है मतलब इतनी बारी और इतनी निपुर्था इनके गहनों में मिलती है खोकले मोती, खोकले मन के बनाने में कि कला में निपूर थे, लोथल, काली भंगा में, अनिक जगह, खाली मन के बनाने के कारखने मिले है, धातु कर्म की कला, इनके इसी बात का प्रतीक है, कि ये धातु को धालने, धाल कर मोती बनाने, उनके ओजार बनाने, अन्य बर्तन बन और द्रन को बनाने की लिभी कांसा बनाना जानती थे सब्सक्राइब लगतीर्द सब्सक्राइब अब हम बाद करेंगे मुद्रा निर्मान या जिसे हम इन विच में सील कहते हैं यहां बहुत महत्पुन बात यह है कि हड़पा सब्वेता के मारे में हमारी जो महत्पुन जानकारी हैं जो भी जानकारी हैं को जातर मिलिये वो इनी सीलों के माध्यम से मिलिये है हड़कपा से बेता में लगभग 3200 सीलह में प्राप्त हुई है यह स्टील यह मुद्राइं जिन हम कहते हैं यह पत्थर की बनी है ज्यादा तर सेल खड़ी की बनी हुई है और इनमें इंग्रेविंस या तो खोद के या ठपा लगाके अनेक चीजें उखेरी गई है इनमें प में शब्ड लिखेगा हैं कहीं चत्रात्मत लिप्की में लिखेगए जादा तर स्कॉयर यह में मिली हैं जो आयताकार है या गोल हैं लेकिन उनकी मात्रा काफी था में जातर तील है इन में पशू खासतोर पर नंदी कूबरवाल डाल खाती एक सिंग का गेंडा हीरन अधी बहुतायक में बनाए गए हैं और उनकी राइट हैंड के साइड में यहां कुछ लिखा गया है अब यह लिखा क्या गया है अधेकलर यह थो अभी तक हमें नहीं पता चला लेकिन यह जरूर है कि इन में कुछ लेखन जो लिखे गए यह साथ कुछ चित्रात्मख हैं और कुछ शब्दों के उसमें लिखें गए हैं कुछ मुद्राओं में पीशी की तरब भी कुछ लेख लिखे गए यह हड़पास इसके बारे में कोई एकमत जानकारी नहीं है इंका प्रयोग लेंडेन में किया जाता था या कुछ मानतें कि इनका प्रयोग व्यापारी लोग अपनी जो व्यापारिया समी थी उन्हें के पंजियर या उनकी पहचान उसके लिए क्या करते थे या कुछ भार्मी कामों में इन सीनों का प्रयोग होता था तो इसकी उप्योग के बारे में विवित तरके मत हैं लेकिन ये जरूर है कि इन मुद्राओं का इस सब्हता में बड़ा महतुपुर्ण स्थान था और इसलिए इतनी विस्तरत उसमें बना गी है यहां तक कि यह जो हमने धार्मिक जीवन के बारे में जब बात की थी कि पशुपती शिव या योगी शिव की जो मूर्तिया मिली है वो भी इन मुद्राओं के में रूप में ही हमें राप्त हुई है अब हम बात करेंगे संगी तुह नर् मुले करें से और संगीत के अनिहेक प्रतीक मिले हैं जिससे लोगे संगीत भूत अ की भूब मुंध्या के मूर्ति मूर्ती है नर्थ के लिए त्याइसि नम孑ी ये बताती है कि यह लोग नत्यकला में निपोड थे या नर्तिकला को बहुत प्रिफर करते थे साथी ढोल वीणा या म्रदंग जैसी आकरती भी मिली है एक कुछ कई मद्राइं मिली है जिनमें व्यक्ति ढोल या म्रदंग जैसी आकरत बना रहे हैं तो डोल तबला इस तरह के जो संगीत के वाद्दे थे उनका अस् गूब कम देखे से यह संब्सक्राइब से अभ्यृष के किसी बिम आुक कूश्य में क Нिखते हैं तो इस के सब्सक्राइब्स कवराजंत करते हैं तो इससे पारते हैं कि इसी मावले में कम तर नहीं थी बलकि अनेक मामलों में जहां तक हम देखें मूर्ति कलाय या मुद्राओं के निर्मार में ये उन से कई कदम आगे थी जो उनकी स्रजनात्मत था उनकी बहुत दिक था और उनके कलात्मत विकास को दर्शा दिये थैंक यू झाल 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 झाल